हेलो फ्रेंड्स आपका हमारी चैनल रच्छा की रसोई में बहुत बहुत स्वागत है अगर आप मेरी चैनल पर अभी न्यू आए हैं तो नीचे दिया गया लाल बुटन दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और हाँ आप मुझे पेस्बुक पर भी फोलोग कर सकते हैं पेस्बुक में आपको सर्च करना होगा रच्छा की रसोई और उस पेज को लाइक कर देना होगा तो वहां पर भी मैं अच्छ अच्छी रैस्पी डालती है हेलो एबडी वन आज की वीडियो में मैं आपको जो मक्का का बुट्टा होता है उससे दाने निकालने का बहुत ही अच्छा आसान सा तरीका बताने वाली हूँ मक्का के दाने से बहुत सारी रैस्पी बनती है जिसकी हमें जरुवत पढ़ती है लेकिन जो दाने होते हैं ये निकालना काफी मुश्किल हो जाता है तो आज के वीडियो में मैं आपको बिना चाकू के बिना मसीन के हातों की मदद से ही फटा फट बुट्टे के दाने निकालने की ट्रिक बता रही हूँ जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है यह बहुत ही simple सी trick है, इस trick से आप धेर सारे d auntie फटा फट ही Minto में निकाल सकते हैं तो चलिए fan, शुरू करते हैं तो यहाँ पर मैं ने एक भुट्टा लिया है तो मैं इसी भुट्टे के दाने निकालना आपको बताऊंगी तो सबसे पहले तो यह देखीजिए कि दाने इतने गसे हुए होते हैं कि इस तरह से हांतों से निकालने में बहुत जादा टाइम लग जाता है और उंगलियों में दर्द जाता है तो इसके लिए आपको सिंपल क्या करना है कि चाकू लेना है और भुटे को लंबाई में 20 से दो तुकड़े कर देने हैं यानि कि इसको आपको लंबाई में काटना है ये देखिए तो इसके लिए अगर आपके हाँ चाकू थोड़ी बड़ी वाली हो मजबूत हो तो ज्यादा अच्छा है ये फिलहाल मेरे हाँ बहुत ज्यादा मजबूत चाकू नहीं है फिर भी मैंसे काट रही हूं कट तो रहा ह है थोड़ा सा इसमें टाइम लग रहा है हलका सा ये देखिए इस तरह से मैं इसको काट लूँगी तो ये देखिए इसके मैंने 20 से दो तुकड़े कर लिए हैं ये तुकड़े बहुत ही आसानी से हो जाते है आसानी से कट जाती है बस बड़ी वाली चाकू हो तो बहुत ज यह खोणी बोट्टेह वाले होते हैं वो दाने अगर निकालते हैं तो इस तरह से निकालते हैं मैंने उनी से ट्रिक 170 दाने हमारे निकल रहा हैं एक बार में करीब चार से पांच दाने हमाले निकल रहे हैं, कभी कभी तो ज़्यादा भी निकल आते हैं, तो आप देख सकते हैं कि कितने जल जली दाने निकलते जा रहे हैं, तो इस तरह से सपोर्ड मिल जाता है दाने निकलने के लिए, अगर हम भी से दो तुकड़े कर दे अगर नॉर्मल हम पूरा साबत भुट्टा ही लेंगे तो दाने इतनी गसे हुए रहते हैं कि हमारी पकड में भी नहीं आते हैं बहुत टाइम लग जाता है तो इस तरह से आप देख सकते हैं मैंने दाने कितनी आसानी से निकाल लिए हैं तो आप चाहे और भी भुट्टो के आटा बन जाता है जिसको हम कौन फ्लोर भी कहते हैं यह कई रैस्पियों में काम आता है और दाने इसको हम वाइल करके इसको मसाले बगयरा मिला करके इसकी बहुत सारी रैस्पि भी बनाते हैं बहुत सारी रैस्पि बनती है इन दानों से जिसके हमें जरूरत पड़ जाती